तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरा करने का सिंपल सा तरीका है सर, हम कभी भी ना हम चीजों को अलग अलग करके नहीं लिखेंगे, जो चीजें मिलता जाएगा लिखते जाएंगे। सबसे पहले देता है सर कैश इन हैंड है सर फोर्टीन हंड्रेड रुपीज, तो मैं ये एसेट साइड है, आप देखते जाइए कैश इन हैंड आपका फोर्टीन हंड्रेड रुपीज। इसके बाद कैश एट बैंक छब्बीस सौ रुपए है, तो आप सिंपली बैंक लिख लीजिए छब्बीस सौ रुपए। इसके बाद सन्ड्री डेटर है एटी सिक्स हंड्रेड, हमेशा याद रखिएगा डेटर पे एडजस्टमेंट होता है और नहीं होता तो एक बार चेक कर लीजिएगा। सर बिल्कुल है, और ये दे रखा है एटी सिक्स थाउजेंड, तो मैं अंदर की साइड लिख रहा हूँ एटी सिक्स थाउजेंड। इसके बाद स्टॉक के आगे डेट दे रखा है, तो सर ये ओपनिंग स्टॉक है, तो यहाँ आ जाएगा to opening stock. Opening stock sir opening stock है कितने का यहाँ पे गिवन सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज का ओपनिंग स्टॉक है। ये ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस है। फॉर्मेट वही फॉलो करना है जो किताब के अंदर है, ऊपर लिखना है फॉर द ईयर एंडिंग। अगर ये सारे फॉर्मेटिंग नहीं करोगे मार्क्स नहीं मिलने वाला आपको। इसके बाद सर गिवन आपका फर्नीचर एंड फिक्सर एसेट्स है, तो यहां लिख देता हूं मैं फर्नीचर। सर फर्नीचर कितने का, इक्कीस हजार चार सौ का। इसके बाद सर क्या है, ऑफिस इक्विपमेंट है, मैं यहां लिख देता हूं office equipment. Sir office equipment कितने का है सर, सोलह हजार रुपए का, एडजस्टमेंट बाद में देखेंगे। इसके बाद क्या गिवन है सर, बिल्डिंग, मैं यहां लिख देता हूं बिल्डिंग। सर बिल्डिंग कितने का है यहाँ पे, एडजस्टमेंट देखा जाए तो बिल्डिंग पे भी है, फर्नीचर पे भी, ऑफिस इक्विपमेंट, मोटर कार पे भी है। तो बिल्डिंग कितने का है, सिक्सटी के का। इसके बाद बिल्डिंग के बाद मोटर कार ट्वेंटी का है। मोटर कार कितने का है सर, ट्वेंटी, जिस पे एडजस्टमेंट होगा अंदर लिखेंगे। क्रेडिटर कितने का है, फोर्टी थ्री का, तो मैंने इधर लिख दिया क्रेडिटर कितने का, फोर्टी थ्री थाउजेंड। के वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूं ताकि आपको विजुअल हो सके। अब लोन, लोन में हमेशा ध्यान रखिएगा, लोन का मतलब कभी भी लाइबिलिटी हमेशा नहीं होता है। आपको अगर क्रेडिट साइड में गिवन है तो लाइबिलिटी है, और अगर डेबिट साइड में गिवन है तो क्या मानोगे, वो लोन क्या है हमारे लिए, एसेट्स है। वो क्या होगा हमारा, एसेट्स। तो यहाँ पे लोन देखो आपका कहाँ दिख रहा है, क्रेडिट साइड में, तो लाइबिलिटी है ये लोन, तो इसलिए हम इसे लोन को इस साइड पुट करेंगे। कितने रुपए सर, तीस हजार। इसके बाद रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स, मैंने बताया था ट्रायल बैलेंस में हो तो पी एंड एल के क्रेडिट में लिख देना है, तो by reserve for doubtful debts. Sir कितने रुपए का है अमाउंट, अमाउंट है सर तीन हजार का। इसके बाद सर आगे है purchase one lakh forty thousand rupees, तो परचेज इनसाइड लिखना है।
वन लाख फोर्टी थाउजेंड माइनस कर देंगे सर परचेज रिटर्न, देखेंगे कब आता है। परचेज रिटर्न आगे ही आ गया छब्बीस सौ रुपए, ये भी यहीं डायरेक्ट माइनस हो गया। आगे देखेंगे सर सेल्स दे रखा है टू थर्टी और सेल्स रिटर्न भी है, तो बाय साइड में आ जाएगा सेल्स और दैट इज टू थर्टी और माइनस कर देंगे सर सेल्स रिटर्न कितने का है सर फोर्टी टू हंड्रेड। इसके बाद ये भी हमने कर लिया। फिर सैलरी ग्यारह हजार रुपए प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिखेंगे, तो मैं मान लेता हूं मेरा यहाँ ट्रेडिंग खत्म हो जाएगा दस से बारह लाइन में, यहाँ पे लिखेंगे सैलरी और सैलरी सर कितने का है ग्यारह हजार। एक बात देखना होगा क्या एडजस्टमेंट किस पे है, जरूर पढ़ लीजिएगा। बिल्डिंग पे, फर्नीचर पे, प्लांट इक्विपमेंट पे, हमारा मोटर कार पे, क्लोजिंग स्टॉक पे है, रिजर्व बेड डेटर पे है, इंश्योरेंस प्रीमियम पे है और लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम है, और इसके आगे सैलरी वगैरह पे नहीं है। रेंट फॉर गोडाउन, गोडाउन कहाँ होता है सर? फैक्ट्री में होता है, तो इसलिए रेंट यहाँ पे आएगा। गोडाउन बेसिकली फैक्ट्री में होता है, तो रेंट फॉर गोडाउन पचपन सौ रुपए ट्रेडिंग में आ गया। रेंट फॉर गोडाउन के बाद आपका गिवन है इंटरेस्ट ऑन लोन सत्ताईस सौ रुपए, तो पी एंड एल में आएगा इंटरेस्ट ऑन लोन सत्ताईस सौ रुपए। इसके बाद सर दे रखा है रेंट एंड टैक्सेस इक्कीस सौ रुपए, यहीं पे आएगा रेंट हमारा इक्कीस सौ रुपए। इसके बाद गिवन है डिस्काउंट अलाउड चौबीस सौ रुपए, यहीं आएगा डिस्काउंट, डिस्काउंट आ गया सर चौबीस सौ रुपए। डिस्काउंट के बाद है आपका डिस्काउंट रिसीव है तो क्रेडिट में आ जाएगा डिस्काउंट रिसीव, कितने रुपए है सर डिस्काउंट रिसीव? सोलह सौ रुपए। हालांकि आप पहले कर चुके हो इन क्वेश्चन को, मैंने दिया था। फ्रेट ऑन परचेज बारह सौ रुपए है, ट्रेडिंग का पार्ट है फ्रेट, कितने रुपए सर? बारह सौ रुपए। कैरिज आउटवर्ड है तो पी एंड एल का पार्ट होगा, तो कैरिज आउटवर्ड कितने रुपए कैरिज आउटवर्ड? दो हजार। कैरिज आउटवर्ड के बाद ड्राइंग है, ड्राइंग सीधा माइनस हो जाता है कैपिटल, पहले हम कैपिटल मेंशन कर देते हैं और माइनस कर देंगे यहाँ ड्राइंग, और drawing amount is twelve thousand. Drawing के बाद प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी अठारह सौ, प्रिंटिंग अठारह सौ, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी के बाद इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक चार्ज बाईस सौ है, तो इलेक्ट्रिक चार्ज चार्ज कितने रुपए? बाईस सौ। इसके बाद देखा जाए इलेक्ट्रिक चार्ज के बाद बाईस सौ के बाद इंश्योरेंस पचपन सौ रुपए है। सर इसके ऊपर एडजस्टमेंट है थोड़ा सा, मैं अलग से लिख देता हूं इंश्योरेंस।
कितने रुपए इंश्योरेंस? पचपन सौ रुपए। इसके बाद जनरल ऑफिस एक्सपेंस तीन हजार रुपए, यहाँ बीच में डाल देते हैं सर, जगह है नहीं। कितने रुपए? तीन हजार रुपए। इसके बाद आगे कहता है बैड डेट्स दो हजार, यहीं डाल देते हैं कहीं, बैड डेट्स दो हजार। इसके बाद गिवन है बैंक चार्जेस सोलह सौ रुपए, कहीं ना कहीं एडजस्ट तो करना है ना। बैंक चार्जेस मैं यहाँ एडजस्ट करता जा रहा हूँ इसको कैसे ना कैसे करके। चार्ज कितने रुपए? सोलह सौ। अगला आ गया मोटर कार एक्सपेंस छत्तीस सौ रुपए, यहाँ लिख देते हैं मोटर कार। आप इसको मैं बोलता जा रहा हूं तो आप वर्डिंग से भी आप ध्यान रखिएगा। कैपिटल दे रखा है one sixty two, one sixty two. Sir ये मैंने पूरा का पूरा पार्ट कंप्लीट कर लिया, इसमें ट्रांसफर में किसी को डाउट? ये तो क्लियर है कि कौन सा आइटम कहाँ लेके जाना है। अब एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं। प्रिपेयर ट्रेडिंग अकाउंट सर वही तो बना रहे हैं हम, ठीक है। डेप्रीशिएशन लगाना है पाँच परसेंट बिल्डिंग पे, तो बिल्डिंग ये रहा, इसके ऊपर डेप्रीशिएशन लगा देते हैं। तो डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन यहाँ लगाते हैं डेप्रीशिएशन, तो डेप्रीशिएशन माइनस में डेप सर पाँच परसेंट दैट इज थ्री थाउजेंड। और डबल एंट्री डेप्रीशिएशन का कहाँ जाएगा पता है? पी एंड एल के डेबिट में। मैं बाद में लिख लूंगा, मैं अलग से लिख लेता हूँ, इकट्ठा लिख दूंगा मैं, ठीक है। मैं डेप्रीशिएशन यहाँ लिख रहा हूँ, रफ वर्क कर रहा हूँ, तीन हजार। फर्नीचर पे आपका कितने परसेंट है? टेन परसेंट। माइनस करेंगे डेप फर्नीचर पे तो इक्कीस सौ चालीस, तो फर्नीचर पे आएगा इक्कीस सौ चालीस। मैं इकट्ठा दिखा दूंगा, जगह नहीं है। इक्विपमेंट पे पंद्रह सौ है तो पंद्रह सौ कितना आएगा इक्विपमेंट पे, माइनस कर देंगे डेप्रीशिएशन। लेकिन एक एडजस्टमेंट नीचे है इसलिए मैं बाद में करूंगा। मोटर कार पे बीस परसेंट है तो डेप्रीशिएशन मोटर कार पे बीस परसेंट दैट इज फोर थाउजेंड, तो डेप्रीशिएशन आ गया सर चार हजार। मुद्दे की बात है, हालांकि एक क्लास के अंदर ये कर चुके हैं हम, फिर भी मैं बता देता हूं। कहता है इंश्योरेंस प्रीमियम चार हजार टुवर्ड द प्रोपराइटर की लाइफ से रिलेटेड। तो सर यहां से सबसे पहले तो एल आई सी घटा दो। एल आई सी कितने का था सर? चार हजार, प्रोपराइटर का था, जिसे बोलेंगे ड्राइंग, तो माइनस में एल आई सी चार हजार। यहां तक समझ में आई? अब जो बचा हमारे पास ये बचा सर पंद्रह सौ रुपए। चलो थोड़ा ऊपर जगह ले जाते हैं इसको, क्योंकि हमारा नीचे का काम है मेनली। चलिए तो पंद्रह सौ। और पंद्रह सौ में भी क्या कहानी कह रहा है सर ये? ये देखिए कहता है कि पंद्रह सौ रुपए में भी एक से बीस से लेके इकतीस छह तक है, यानी कहता है एक चार दो हजार बीस से लेके बाकी का इंश्योरेंस तीस छह दो हजार इक्कीस तक का है, यानी सर टोटल देखा जाए तो पंद्रह महीने का है, जबकि हमें तो यहाँ बारह महीने का दिखाना था। तो सर तीन महीने का एक्स्ट्रा है, तो पंद्रह सौ रुपए जो है आपके डिवाइडेड बाई पंद्रह इंटू में तीन, that is three hundred rupees extra है। तो क्या करेंगे, यहाँ से माइनस कर देंगे किस नाम से, प्रीपेड के नाम से तीन सौ रुपए। अब आ गया एक्चुअल फिगर बारह सौ और बैलेंस शीट के एसेट्स में आ जाएगा प्रीपेड कितने रुपए का, तीन सौ। समझ में आ रहा है यहाँ तक? ये हम पहले भी कर चुके हैं एक बार डिटेल में, ठीक है ना, तो इस पे ज्यादा फोकस नहीं करते। अगला एडजस्टमेंट जिसके लिए पूरा क्वेश्चन हम कर रहे हैं, कहता है इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस में it was deducted the management revalued the office equipment of twenty thousand before charging current depreciation. कहा मैनेजमेंट ने एक फैसला लिया कि हम इक्विपमेंट की जो वैल्यू है ना अब बीस हजार करने जा रहे हैं। तो अब आपको चेक करना होगा सर इक्विपमेंट की वैल्यू जो बीस हजार हो रही है वो चेक करते हैं। तो सबसे पहले इक्विपमेंट था कितने का, सोलह का। क्वेश्चन क्या कहता है भैया इसे सोलह मत मानो, इसके वैल्यू को बढ़ा दो, इसके वैल्यू को कितना कर दो आप, बीस हजार करने को कह रहा है। तो जब एसेट्स का इंक्रीमेंट लगेगा तो एक इधर रिवैल्यूएशन भी क्रिएट हो जाएगा सर, यहाँ पे एक रिवैल्यूएशन क्रिएट होगा। रिवैल्यूएशन कितने रुपए से बढ़ गए सर, चार हजार रुपए से बढ़ गया। समझ में आ रही है बात आपको, चार हजार रुपए से बढ़ गया। तो डेप्रीशिएशन अब लगाया जाएगा इसके ऊपर, तो इसके ऊपर डेप्रीशिएशन जब लगाएँगे कितने परसेंट लगाना है सर, पंद्रह परसेंट। तो ये कितना आएगा सर, तीन हजार। सर यहाँ पे भी आपको डेप्रीशिएशन का इंपैक्ट दिखाना होगा पंद्रह सौ रुपये, चार हजार जो बढ़ गया उसके ऊपर कितने परसेंट सर, पंद्रह परसेंट, that is six hundred. तो यहाँ पे जो इंक्रीमेंट आएगा वो छत्तीस सौ आएगा और यहाँ पे कितना आ जाएगा सर, सत्रह हजार। अब मुद्दे की बात है सर डेप्रीशिएशन कितना दिखाएं यहाँ पे इसका, तो मैं डेप्रीशिएशन दिखा रहा हूं बेसिकली इसका प्लांट किसका, इक्विपमेंट का। तो इक्विपमेंट पे वैसे तो लगा था कितना तीन हजार, लेकिन छह सौ इधर डिडक्ट भी तो हो गया, तो अल्टीमेटली जो जाएगा यहाँ जाएगा सर चौबीस सौ। इस बात को ध्यान रखिएगा, तीन हजार माइनस में छह सौ तो कितने आएँगे आपके चौबीस सौ, तभी दोनों साइड आपका इक्विवेलेंट हो पाएगा। आप एक बार पूरा देखिए, सिर्फ लास्ट वाले, बाकी एडजस्टमेंट अगर नहीं भी आते तो आपको समझ में आ जाएगा। नए एडजस्टमेंट जो मैंने किया उसको देखिए कैसे करना है। तो सबसे पहले जितना पार्ट बढ़ गया हमने किधर दिखा दिया sir, liability side. Liability side दिखाने के बाद हम डेप्रीसिएशन लगाने गए तो दोनों साइड डेप्रीसिएशन लगा दिया दोनों अमाउंट पे। अब जब पी एंड एल में डेप्रीसिएशन लेके गए तो एसेट्स वाला भी ले जाएँगे और लाइबिलिटी वाला भी ले जाएँगे। तो लाइबिलिटी एसेट्स दोनों आपस में डेबिट क्रेडिट माइनस होके नेट अमाउंट यहाँ पे कितना आ गया हमारा सर, चौबीस सौ रुपए। इन केस ऑफ हमारा एसेट्स का रिवैल्यूएशन अप साइड जाता है। तो फटाफट से देखिए हमने जो एडजस्टमेंट सीखा है क्या, इसमें ये लिखा है सारी बातें। मैंने मैंने कहा था इंक्रीज होता है तो उस केस में आपका डेप्रीसिएशन टेन परसेंट लगेगा। तो ये देखिए दोनों साइड ले गए। अब पी एंड एल के डेबिट साइड में कितना आएगा, इस बात को आगे कंटिन्यू करते हैं। सर पी एंड एल के डेबिट साइड में जो डेप्रीसिएशन आएगा आप बताइए देख के कितना आना चाहिए पी एंड एल के डेबिट में, हम्म, कितने, सौ रुपए आएगा पी एंड एल के डेबिट में, क्योंकि दो सौ रुपए तो था ही और सौ रुपए वो माइनस हो जाएगा जो लाइबिलिटी, तो इसका मतलब ये कितना आ जाएगा पी एंड एल के सौ रुपए। अब ये आपको समझ में आ गया होगा क्या कहानी है यहाँ पे, ठीक है ना, कैसे ट्रीटमेंट करना है। तो सर ये क्वेश्चन हमने जो किया यहाँ तक का ट्रीटमेंट हमने खत्म कर दिया है। सारे डेप्रीशिएशन को ऐड कर देते हैं इनको, तीन और चार सात, दो नौ हजार एक सौ चालीस रुपए। तो मैं और बाकी के डेप्रीशिएशन लिख देता हूँ नौ हजार एक सौ चालीस रुपए, ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ आपको एक जगह ही दिखा दूँ ये सारा, बस थोड़ा साइज और रिड्यूस हो जाएगा, कोई बात नहीं। अब फटाफट से एक काम रह गया टोटलिंग का, तो टोटलिंग कर देते हैं सर। दो तीस, एक तो रह गया क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक कितने का, चौवालीस हजार का, तो बाय क्लोजिंग स्टॉक फोर्टी फोर के, और ये कहाँ आ जाएगा, क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा फोर्टी फोर के। देखो स्पेस थोड़ा सा कम रहेगा इस चैप्टर में, क्योंकि मैं दूसरे पेज पे जाना नहीं चाहता। जाने नहीं जाने का मेन रीजन ये है कि एक ही जगह दिख जाए आपको। हाँ जी, अरे हाँ, रिजर्व फॉर बैड डेट्स भी रह गया। कितने परसेंट, पाँच परसेंट, तो डेटर पे माइनस रिजर्व पाँच परसेंट, एटी सिक्स हंड्रेड पे पाँच परसेंट, तिरतालीस सौ, और ये आ जाएगा provision for doubtful debts.
Revaluation minus depreciation liability side.
Liability side में छत्तीस ठीक तो है, चार हजार में से छह सौ माइनस होगा, चौंतीस आएगा ना, ये आएगा चौंतीस सौ, ये आएगा चौंतीस सौ। चलिए ठीक है, दो तीस माइनस सर बयालीस सौ, ये आ गया two double two five eight double zero plus चौवालीस हजार, two six nine eight double zero, यानी two six nine eight double zero minus कर लेते हैं। एक चालीस में से छब्बीस सौ माइनस करोगे तो क्या आएगा, एक सैंतीस चार सौ माइनस बासठ हजार माइनस एक सैंतीस चार सौ माइनस पचपन सौ, प्रॉफिट आ गया तिरसठ साठ सौ। चेक करिए gross profit sir, GP check करिए किताब में, उनसठ तिरसठ साठ सौ, ठीक है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, हमारा ठीक है, हम यहीं पे लेके चलेंगे। तिरसठ सात सौ, सर रेंट गोडाउन में ले लिया आपने, तो बोला यहाँ लेंगे, आप इसके लिए नोट देना पड़ेगा देखिए, क्योंकि रेंट ज़्यादा से ज़्यादा इसने ऑफिस में भी हो सकता है, लेकिन मैं गोडाउन कंसीडर करूंगा तो हमारा सवाल भी ठीक माना जाएगा। ये आ गया अड़सठ तीन सौ, लेकिन सर प्रॉफिट नेट सेम आना चाहिए। अड़सठ तीन सौ में से माइनस कर देते हैं एक करके, छत्तीस सौ, ग्यारह हजार, तीन हजार, सत्ताईस सौ, दो हजार, इक्कीस सौ, चौबीस सौ, सोलह सौ, नेट प्रॉफिट सोलह आठ सौ साठ, चेक करिए सोलह हजार आठ सौ साठ। तो देखिए नेट प्रॉफिट आपका सेम आना चाहिए। इसको बदल देते हैं, थोड़ा कलर चेंज कर देते हैं, कर लीजिएगा आप, विजुअल हो जाएगा। तो सर ऐड हो जाएगा एनपी माइनस बारह हजार माइनस चार हजार, one sixty two eight sixty. मैं ये डेप्रीशिएशन यहां से हटा रहा हूं, ये तो मैं एज अ वर्किंग नोट कर रहा था। तिरतालीस हजार, ये आ गया टू थर्टी नाइन, मैं यहां लिख रहा हूं two thirty nine two six zero. Sir यहां पे भी डिफरेंस आपका आएगा नहीं आएगा? नहीं आएगा, चेक करिए। यहां आ जाएगा two thirty nine two six zero. आप इसका टोटल करके चेक कर सकते हैं, मैंने आउटर में नहीं लिखा लेकिन आप लिख सकते हैं। सर पेज नंबर प्रोग्राम में नहीं मिल रहा, पेज सेम क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा एडजस्टमेंट अलग है। पेज नंबर पे मत जाइए, आप हेडिंग देखिए उसके अकॉर्डिंग मिल जाएगा। वहां प्रीपेड इंश्योरेंस दे रखा है। चलिए नोटिंग करिए फटाफट से इस क्वेश्चन को।